बाबा सिद्दीकी की हत्या क्यों हुई? सलमान और शाहरुख खान से दोस्ती थी क्या? यहाँ पर बिश्नोई गैंग ने जो अपने हत्थे लिया है कि उन्होंने यहाँ पे बाबा सिद्दीकी का जो कि हत्या कराया और तीन शूटर यहाँ पर जो पकड़े गए हैं वो अब तक यहाँ पे पुलिस के तो गिरफ्त में आ चुके हैं, लेकिन जो पूरी राजनीति यहाँ पे की गई है बाबा सिद्दीकी को मारने के लिए, क्या यहाँ पे सलमान खान की दोस्ती उनसे थी? क्योंकि जब बिश्नोई गैंग ने अपने हाथ में इस सारे केस को लेने की जब जिम्मेदारी ली है कि उन्होंने शूट किया है उनको बाबा सिद्दीकी को, मतलब सलमान खान के जो नज़दीकी हैं वो हैं बाबा सिद्दीकी, शाहरुख खान के भी नज़दीकी बाबा सिद्दीकी थे, तो कहीं ना कहीं सलमान और यहाँ पे शाहरुख खान की दोस्ती बाबा सिद्दीकी से थी। और महाराष्ट्र में जो कि बांदा में इनको गोली से मारा गया और तीन शूटर थे जो कि शाम तक इनकी हॉस्पिटल में जाते जाते मौत हो गई है। और ये केस कहीं ना कहीं अब बड़ा हो चुका है कि आगे चल करके यहाँ पे सलमान खान भी नहीं बचने वाले, क्योंकि बिश्नोई गैंग ने यहाँ पे अनाउंसमेंट करा दिया है कि अब कहीं ना कहीं जो भी सलमान से रिश्ते बनाएंगे उनको वो लोग यहाँ पे खत्म कर देंगे, क्योंकि टारगेट उनका सलमान खान है तो है, क्योंकि ये लोग जो अभी कर रहे हैं ना ये उनके नज़दीकी को पहले मार रहे हैं। क्योंकि देखिए बिश्नोई गैंग जो है वो बहुत पहले सलमान खान से पीछे लगी पड़ी है। इसके पहले जो कि बांदा में सलमान खान के घर अप्रैल के महीने में जो कि पाँच छः गोलियां चलाई गई थी और उनको अलर्ट किया गया था कि बॉलीवुड के जो लोग भी हैं अब कहीं ना कहीं आपकी जो जान का वो खतरा बना ही रहेगा। क्योंकि यहाँ पे बिश्नोई गैंग की बात करें जो हेड है वो तो आपको पता है कि जो कि जेल में बंद है, लेकिन जेल में बंद रहने के वजह से भी उनके बाहर जो है वो कनेक्शन हैं और उसी के चलते कहीं ना कहीं बाबा सिद्दीकी की जो हत्या हुई है वो बांदा में हुई है और तीन शूटरों ने गोली मारी है। उसमें से एक यूपी के जो कि कबाड़ बीनने का वगैरह का काम करता था पूना में। अब बताइए वो कबाड़ बीनता था लेकिन उसको गन चलाने कैसे आई? कहीं ना कहीं उसने ट्रेनिंग ली है तभी ना बाबा सिद्दीकी पे उसने गोली चलाई है। ऐसे कैसे वो गोली चला देगा? और अब पुलिस इसके लिए पूरा सख्त हो चुकी है। और वहीं आपको बता दें इसमें एक बिहार से जो आते हैं पप्पू यादव, उन्होंने बिश्नोई गैंग को चौबीस घंटों के अंदर समाप्त करने की बात करी है और यहाँ तक कहे हैं कि बिश्नोई जैसे तो हमारे यहाँ पान मंगाने का काम करते हैं उनके। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे पप्पू यादव ने भी चैलेंज किया, ट्विटर पे पूरा ट्रेंड उनका चल रहा है ये बात कि बिश्नोई गैंग को खत्म कर देंगे अगर जो सरकार उनकी चाहत दे, साथ दे मतलब। लेकिन फिलहाल यहाँ बिश्नोई गैंग आप लोग देख ही रहे हैं इतने बड़े नेता बाबा सिद्दीकी को जो कि आम जनता के सामने दशहरा के दिन गोलियों से भून दिया गया, जो अब बच नहीं पाए, उनकी मौत हो चुकी है। और इस पे कहीं ना कहीं पूरा बॉलीवुड जो सलमान खान की दोस्ती उनसे थे वो लोग सारे लोग निराश तो है ही हैं, लेकिन अब बिश्नोई गैंग कहीं ना कहीं आगे यहाँ पे ट्रेंड हो रहा है और पुलिस भी इसकी जांच पूरी करने वाली है।
और आगे देखिए आपको क्या क्या अपडेट मिलते हैं बिश्नोई गैंग से, क्योंकि ये अब बैठने वाला नहीं है, क्योंकि ये लोग सलमान खान को बहुत पहले ही वार्निंग दे चुके हैं। जब तक ये लोग उसको मारेंगे नहीं तब तक ये बिश्नोई गैंग शांत से बैठने वाली नहीं है। लेकिन फिलहाल अभी जो तीन आरोपी हैं उनको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, दो को तो उसी दिन कर लिया और एक को आज के डेट में किया है। तो अब तीनों लोग को तो पकड़ लिया गया है, अब इनसे पूछताछ होगी। अगर जो बिश्नोई गैंग अपने एक केस में ले रही है तो फिर इनके ऊपर तो कार्रवाई होनी है। तो आपका फीडबैक क्या है कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। क्या आप सलमान खान नहीं बचने वाले हैं, ये भी फीडबैक में आप कमेंट्स जरूर दें।